Hello everyone, I am doctor Kanishka Kaushik, welcome you all on Toppers Stop. So हमारा जो epfo Revision series चल रहा है उसमें ये part 17 है जिसमें हम accounting principles और हिस्ट्री को डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आज हम बेसिस ऑफ अकाउंटिंग से शुरुआत करेंगे। अभी तक जो हमारा बेसिक्स क्लियर हुआ है अकाउंटिंग प्रिंसिपल का, उसके आगे के ये चैप्टर्स हैं। तो यहाँ पे कैश बेसिस और जो एक्रूअल बेसिस होता है अकाउंटिंग का, उसको हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप डेफिनेशन में डिफरेंस देखिए कि इन दोनों में होता क्या है। देखिए, अकाउंटिंग बेसिस जो होता है उसमें दो तरीके के बेसिस होता है। एक होता है कैश बेसिस अकाउंटिंग और दूसरा होता है एक्रूअल बेसिस अकाउंटिंग। तो यहाँ पे जो भी कैश फ्लो होता है, जो भी रेवेन्यू होता है, जो भी एक्सपेंसेस होते हैं, वो किस टाइम में रिकॉर्ड किए जाएंगे, ये इन दोनों के अंदर डिफरेंस होता है। कैश बेसिस अकाउंट में जो भी रेवेन्यू, एक्सपेंस या फिर जो कैश फ्लो होता है उसकी डीलिंग अगर तभी की तभी हो जाती है तो उसको जो है रिकॉर्ड्स में मेंटेन कर दिया जाता है। बट जो एक्रूअल बेसिस अकाउंटिंग है उसमें अगर मान लीजिए कुछ डिले भी हो जाता है पेमेंट में तो उसको रिकॉर्ड कर दिया जाता है बुक के अंदर। ये वेट नहीं किया जाता कि जब पेमेंट आएगी तभी की तभी उसको मेंटेन किया जाएगा। इसको डेफिनेशन बताने से पहले, मतलब डिफरेंस बताने से पहले एक बार मैं आपको समझा देती हूँ। जैसे ये एक पर्सन था रमेश, ठीक है, इसने अपने कस्टमर को जो भी प्रोडक्ट था वो बेचा और उसको बता दिया कि इतना अमाउंट आपको पे करना है, ठीक है। बट संडे तक जो पर्सन था, कस्टमर था, उसने उसको अमाउंट पे नहीं किया, तो रमेश के पास जो अमाउंट था वो रिसीव नहीं हुआ। तो यहाँ पे जो है रमेश इस टाइम में जो भी ये प्रोडक्ट बेचा था कस्टमर को, उसको सेल्स के अंदर इंक्लूड नहीं करेगा जब तक कि पेमेंट जो है वो कैश में रिसीव नहीं होगी। ये होता है कैश बेसिस अकाउंटिंग के अंदर। वहीं पे यही सेम सिनेरियो है, रमेश जो है उसको संडे तक नहीं मिला अमाउंट, पर यहाँ पे कैश की जगह क्या है, एक्रूअल बेसिस अकाउंटिंग है। तो जो रमेश होगा वो उसको जो मतलब कि कैश उसको रिसीव नहीं हुआ है उसको सेल्स में इंक्लूड कर देगा ताकि उसको कैश बाद में मिल जाए, ठीक है। तो ये कैश बेसिस अकाउंटिंग और एक्रूअल में आपको डिफरेंस पता चल गया। जो एक्रूअल अकाउंटिंग के प्रिंसिपल्स होते हैं, मतलब जो एग्जाम्पल्स होते हैं वो क्या क्या है। यहाँ पे जो इलेक्ट्रिसिटी के एक्सपेंसेस हो गए आपके, जो भी क्रेडिट आपने खरीदा है उसके परचेज पे जो पैसे लगते हैं आपको, इनकम टैक्स एक्सपेंस हो गया, या फिर जो है एडवांस में रेट पे किया जाता है किसी से अगर हमने कोई डीलिंग करनी है, इंश्योरेंस का एक्सपेंस हो गया, डेप्रीसिएशन मतलब कि मान लीजिए कि कोई कंपनी कोई चला रहा है तो उसको चलाने में उसकी लागत लगती है, कुछ मशीनरी भी ख़राब होती है और भी खर्चे होते हैं, तो वो डेप्रीसिएशन के अंदर आ जाता है। जो ऑडिट फीस उसकी लगती है कंपनी की, सेल्स ऑन क्रेडिट होता है, ये सारे एक्रूअल अकाउंटिंग एग्जाम्पल्स के अंदर आ जाते हैं। अब हम मेजर डिफरेंस देखते हैं कि कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग के अंदर और एक्रूअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग के अंदर क्या होता है। तो सबसे पहले ट्रांजैक्शन देख लेते हैं। मैंने आपको क्या बताया था कि जब तक सेल का पेमेंट नहीं आएगा कैश के अंदर तब तक उसको रिकॉर्ड नहीं किया जाएगा। तो जो <coughs> सॉरी जो कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग होता है वो हमेशा कैश ट्रांजैक्शन के अंदर रिकॉर्ड किया जाता है। वहीं पे एक्रूअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग जो होता है वो कैश और क्रेडिट दोनों ट्रांजैक्शंस के अंदर रिकॉर्ड किया जा सकता है। स्टैंडर्ड की बात करते हैं तो कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग जो होता है उसमें कोई भी इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स को फॉलो नहीं किया जाता है, बट यहाँ पे इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स को फॉलो किया जाएगा। यूजेस की बात करते हैं तो इसको देखिए, अब आप ये देखिए सिंपल सी बात की जो बिजनेस वर्ल्ड होता है वहाँ पे कितना ज़्यादा लेन देन जो होता है वो उधार में होता है। तो अगर आप उसको रिकॉर्ड ही नहीं करेंगे कि हाँ भाई जब आएगी पेमेंट जब मैं देखूँगा, तो वहाँ पे जो काम होगा वो ख़राब हो जाएगा। तो इस वजह से जो है इसको रेयरली यूज़ किया जाता है, जबकि जो एक्रूअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग होता है उसको वाइडली यूज़ किया जाता है। कैश फ्लो की बात करते हैं तो ये कैश फ्लो जो है ये इंश्योर करता है कि कंपनी के पास टोटल कैश फ्लो आ गया है, क्योंकि पेमेंट आ रही है तभी रिकॉर्डिंग हो रही है। बट यहाँ पे जो है कंपनी का जो कैश फ्लो होता है और एक्यूरल फ्लो होता है वो दोनों इंश्योर किए जाते हैं। मतलब कि जो एक टाइम पे आ गया अभी के अभी कैश फ्लो आ गया और जो आगे आएगा आने वाले टाइम में उन दोनों को इंश्योर किया जाता है एक्यूरल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग के अंदर। लिमिटेशंस को देखते हैं तो यहाँ पे जो कंपनी होती है वो ओवरऑल फाइनेंशियल चेंजेस को एक स्पेसिफिक पीरियड में प्रेजेंट नहीं करती है, पर यहाँ पे कंपनी जो है वो सभी फाइनेंशियल चेंजेस को जो भी एक स्पेसिफिक पीरियड के अंदर आए हैं उसको कम्प्लीटली प्रेजेंट करती हैं। तो ये हो गए हमारे बेसिस ऑफ अकाउंटिंग। अब जो है बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स के एमसीक्यूज़ लाइए, तो आज से हम उसको भी शुरू करने जा रहे हैं। आज हम दो एमसीक्यूज़ को डिस्कस करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले ये है कि चार ऑप्शंस आपको दे रखे हैं और आपको बताना है कि इनमें से जो है अकाउंटिंग को डिस्क्राइब क्या नहीं करता है। तो ए है लैंग्वेज ऑफ बिजनेस, बी है useful for decision making, C is an end rather than a mean to an end, and D है use for business, government, non profit organisation and individual. तो जो वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं आपको एक बार वीडियो को पोस्ट कीजिए करना है और खुद इस क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है, देन मैं आपको आंसर बताऊंगी। तो एक बार वीडियो पोस्ट कीजिए और इसे अटैम्प्ट कीजिए। ओके डन। तो यहाँ पे जो है थर्ड ऑप्शन जो है आपका वो अकाउंटिंग को डिस्क्राइब नहीं करता, क्योंकि अकाउंटिंग जो होती है जब हमने डेफिनेशन पढ़ी थी वो बिजनेस की लैंग्वेज भी होती है, वो डिसीजन मेकिंग में भी यूजफुल होती है और वहीं पे जो है बिजनेस, गवर्नमेंट और जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन होते हैं वो उसको यूज़ करती हैं। थर्ड स्टेटमेंट जो है वो आपकी गलत है। नेक्स्ट देखते हैं why should a business keep account. तो यहाँ पे पूछा गया है कि जो एक बिजनेस होता है उसको अकाउंट्स क्यों रखना चाहिए। ये वाला जो क्वेश्चन है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर करेंगे। A is to discover how well the business is going, second is to record assets and liabilities, C to help run the business efficiently and D is all of the above. तो आप इसे कमेंट सेक्शन में आंसर करेंगे। नेक्स्ट आते हैं अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम के बारे में, डेफिनेशन से शुरू, शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो भी मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम होता है जो कि किसी भी फाइनेंशियल डाटा के कलेक्शन से, स्टोरेज और प्रोसेसिंग से रिलेटेड होता है, जिसके बेसिस पे मतलब किसके ऊपर डिपेंड होके डिसीजन मेकर्स जो हैं वो अपना डिसीजन ले सकते हैं, उसको हम अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम या फिर मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम कहते हैं। बेसिकली ये किसके लिए होता है? फाइनेंशियल डाटा से रिलेटेड होता है डिसीजन मेकर्स के लिए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि जो अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन होती है उसके यूजर्स कौन कौन से होते हैं, मतलब कि कौन कौन से ऐसे पर्सन है, ऑर्गेनाइजेशंस है जो कि अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन को यूज़ करती है। तो यहाँ पे जो भी ओनर होता है किसी भी कंपनी का, किसी भी एस्टेब्लिशमेंट का, या फिर जो शेयर होल्डर्स होते हैं उस कंपनी के, वो उस अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन का यूज़ करते हैं। जो मैनेजर्स होते हैं जो उस कंपनी के अंदर आके इन्वेस्ट करने वाले हैं, इन्वेस्टर्स होते हैं, वहीं पे क्रेडिटर्स हैं, बैंकर्स हैं, लेंडिंग इंस्टीट्यूशंस हैं, वो पहले देखेंगे ना कि कंपनी की सिचुएशन क्या है, हम कितना अमाउंट उनको क्रेडिट कर सकते हैं। तो इस वजह से इन सब के लिए अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन यूजफुल होती है। गवर्नमेंट जो है वो आगे देखेगी कितना जो है कंट्री की डेवलपमेंट हो रही है। एम्प्लॉयज़ है, एम्प्लॉयज़ को भी पता होना चाहिए कि कंपनी का क्या सिनेरियो चल रहा है, आगे हमको क्या बेनिफिट हो सकता है या फिर क्या लॉस हो सकता है। जो रेगुलेटरी एजेंसीज होती हैं, रिसर्चर्स होते हैं, कस्टमर्स होते हैं, इन सभी के लिए अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन यूजफुल होती है। उसके बाद देखते हैं कि जो डिफरेंट डिफरेंट यूज़र्स हमें यहाँ पे डिस्कस करें तो उनके लिए जो अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन होती है वो किस तरीके से यूजफुल होती है। तो यहाँ पे जो एक फाइनेंशियल अकाउंटेंट होता है, फाइनेंशियल अकाउंटेंट क्या करता है कि फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन जो होती है उसको इंटरनल और एक्सटर्नल क्वेश्चंस जो होते हैं उन मतलब कि जो इंटरनल और एक्सटर्नल यूज़र्स होते हैं दो तरीके के, उनको आंसर देने के लिए फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन उनको प्रोवाइड करता है ताकि वो सब जो है मिलकर अपना डिसीजन ले सके। तो यहाँ पे जो ओनर होता है जब वो फाइनेंशियल अकाउंटेंट के पास जाके इंफॉर्मेशन मांगता है तो उसके दिमाग में क्या चल रहा होता है, तो ओनर जो होता है वो ये देखता है कि क्या इस साल में मेरे को सेटिस्फैक्ट्री प्रॉफिट हुआ है, ये इन्फॉर्मेशन जानने के लिए वो अकाउंटिंग को देखता है, अकाउंटिंग जो इन्फॉर्मेशन होती है उसको मांगता है। वहीं पे जो मैनेजर होता है वो हमेशा ये देखता है कि क्या हमें डिविडेंड पे करना पड़ेगा और कितना जो है रेस हुआ है, मतलब कि कितना प्रॉफिट हुआ है अभी कंपनी के अंदर। एम्प्लॉयज़ जो है वो ये देखते हैं कि जो कंपनी को प्रॉफिट हुआ है उसके बेसिस पे क्या हमको पेंशन फंड जो है वो इस साल कंपनी के थ्रू मिलेगा। वहीं पे गवर्नमेंट एजेंसीज जो होती है वो ये देखती हैं कि जो कंपनी है उसने जितनी भी इंफॉर्मेशन इन्वेस्टर्स को दी है वो करेक्ट है या नहीं है, ये देखने के लिए अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट को चाहिए होती है। वहीं पे जो इन्वेस्टर और जो क्रेडिटर्स होते हैं वो ये देखने के लिए कि क्या उस कंपनी ने एक साल के अंदर इतना रेवेन्यू जनरेट किया है कि हम उस कंपनी के अंदर इन्वेस्ट कर सके या फिर जो लेंडिंग इंस्टीट्यूशंस है वो उनको क्रेडिट प्रोवाइड कर सके। तो ये सारे जो है फाइनेंशियल अकाउंट इन्फॉर्मेशन को इस वजह से यूजफुल तरीके से देखते हैं और अपना डिसीजन मेकिंग करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं कि जो अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन होती है उनके करेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आता है कंपेरेबिलिटी, सेकंड आता है reliability, C is relevance, D is अंडरस्टैंडेबिलिटी। एक चीज़ मैं और मेंशन करना चाहती हूँ, जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं, मुझे खुद बहुत बुरा लग रहा है यार कि मैं आपके लिए हिंदी कंटेंट नहीं ला पा रही हूँ इसका, अ, बेसिकली अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन का, बट नहीं मिल रहा है। और अभी मेरे पास इतने सोर्सेज नहीं है, मैं सब्सक्राइब करने को बोलती हूँ तो कमेंट आते हैं कि आपको सब्सक्रिप्शन क्यों चाहिए। तो इस सब्सक्रिप्शन इसलिए चाहिए ताकि हम अपने सोर्सेज को बढ़ा सकें और आपकी और हेल्प कर सकें। तो अभी हिंदी के नहीं है अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स के लिए, तो उसके लिए अभी आप प्लीज़ इंग्लिश के साथ ही थोड़ा एडजस्ट कर लीजिए। नेक्स्ट देखते हैं कि जो अभी हमने करेक्टरिस्टिक ऑफ अकाउंटिंग को डिस्कस किया तो उसमें रिलीवेंस, रिलायबिलिटी, इंटेलिजिबिलिटी और कंपेरेबिलिटी का क्या मतलब है। रिलीवेंस को देखते हैं तो देखिए, जब कोई भी इंफॉर्मेशन जो है वो किसी डिसीजन को इन्फ्लुएंस करती है उसको हम रिलीवेंस कहते हैं। तो कोई एक ऐसी अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन जिसकी एबिलिटी होती है कि डिसीजन मेकिंग को इन्फ्लुएंस कर सके उसको हम रिलीवेंस कहेंगे। नेक्स्ट देखते हैं रिलायबिलिटी के बारे में। तो देखिए, किसी इंफॉर्मेशन के अंदर जो, अ, क्वालिटी होती है कि वो रियलिटी को बताए, ये नहीं है कि बस आप एक फेक वर्ल्ड में गलत इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते जा रहे हैं। रिलायबिलिटी का मतलब कि किसी के ऊपर आप ट्रस्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे इंफॉर्मेशन की क्वालिटी जो कि रियलिटी को बताए, उस इंफॉर्मेशन के अंदर एरर्स ना हो, कोई भी इंटरप्रिटेशंस ना हो, सिर्फ रियल फैक्ट्स हो, उनको हम रिलायबिलिटी के अंदर कैरेक्टरिस्टिक ऑफ अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन कहेंगे। नेक्स्ट आता है इंटेलिजिबिलिटी के बारे में। तो ये इंफॉर्मेशन की वो क्वालिटी होती है जिससे कि ईजिली जो है कोई भी जो यूज़र है उसको समझ सकता है। जैसे मैं अभी आपको समझा रही हूँ, आपको ईजिली अगर ये टर्म समझ आ रहे हैं तो वो मेरी क्या हो गई, इंटेलिजिबिलिटी हो गई कि मैं आपको वो चीज़ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर पा रही हूँ बहुत ईजी वे में, ठीक है। तो यहाँ पे जो सफिशिएंट नॉलेज ऑफ अकाउंटिंग जो है वो इंटेलिजिबिलिटी के कैरेक्टरिस्टिक के थ्रू प्रोवाइड की जाती है। नेक्स्ट आता है कंपेरेबिलिटी। तो ये एक इंफॉर्मेशन की क्वालिटी होती है जो कि टाइम और जो स्पेस होता है उन दोनों को यूज़ करके अच्छे तरीके से सारी इंफॉर्मेशन को प्रोवाइड करती है। जो यहाँ पे बेसिकली देखी जाती हैं ये चीज़ें, उनके पीछे क्या-क्या मोटिव्स होते हैं, मतलब अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन लेने के पीछे क्या मोटिव्स होते हैं। सबसे पहले जितना भी नेट प्रॉफिट और जो लॉस होता है उनकी इंफॉर्मेशन पता चल जाती है जो कि यूज़र्स होते हैं। फाइनेंशियल पोजीशन क्या है उस बिजनेस की, वो इन्फॉर्मेशन पता चलेगी। वहीं पे जो बिजनेस है उसकी प्लानिंग किस तरीके से होती है, कैसे उसको कंट्रोल किया जा रहा है, वो इन्फॉर्मेशन हो गई। टोटल कॉस्ट और पर यूनिट कॉस्ट जो है वो क्या लग रहा है उस बिजनेस को रन करने के लिए और किस तरीके से वो जो इंडस्ट्री है वो टैक्स मैनेजमेंट कर रही है, ये सारी चीज़ें यूजर्स को पता चलती है अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन के थ्रू। जो मीनिंग और जो नेचर होता है अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स का वो बेसिकली होता है कि ये एक रूल ऑफ एक्शन होता है, मतलब कि जो अकाउंटेंट्स हैं पूरी दुनिया में वो कुछ रूल्स को फॉलो करते हैं अपने प्रोसीजर्स को, अपने अकाउंटिंग ट्रांजैक्शंस को करने के लिए, उसको हम अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स कहते हैं, जिनको आगे हम डिस्कस करेंगे।
ये जो accounting principles होते हैं ये दो कैटेगरी के अंदर होते हैं। बस आपको epfo के लिए इतना ही पत, पता होना चाहिए, क्योंकि हमें एडवांस में नहीं जाना, हमसे जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो बेसिक पूछे जाते हैं। तो अकाउंटिंग कंसेप्ट और अकाउंटिंग कन्वेंशंस जो होते हैं वो दो तरीके के accounting principles की कैटेगरी होती है। अब जो हम मेजरली डिस्कस करने वाले हैं ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, that is generally accepted accounting principle. तो जो जनरल वे में accounting principles को अडेप्ट किया गया है इसको गाप के नाम से बोला जाता है। तो इसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखते हैं गाप है क्या। It is generally accepted accounting principle, मतलब आप बिल्कुल नाम से ही समझ पा रहे हैं कि जो बहुत जनरल वे में एक्सेप्ट किए जाते हैं, अडेप्ट किए जाते हैं अकाउंटिंग प्रिंसिपल, उसको गाप कहा जाता है। ये एक रूल्स एंड रेगुलेशन का सेट होता है बेसिकली, जो फर्म्स और जो कॉर्पोरेशंस होते हैं उनको हेल्प करता है कि वो किस तरीके से अपने जो एसेट्स है और जो लाइबिलिटीज़ है, मतलब अपने इनकम और एक्सपेंसेस जो हैं उनको फाइनेंशियल स्टेटमेंट में किस तरीके से प्रेजेंट करेंगे। तो ये गाप जो होता है ये वो रूल्स एंड रेगुलेशंस बताता है। अब तक वीडियो पसंद आई है तो subscribe कर दीजिए ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा सोर्सेस ला सकें। वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे बेनिफिट उठा सके। फीचर्स जो हमने देखे थे प्रिंसिपल्स के, इन्फॉर्मेशन के, that is relevance, reliability, understandability और जो कंपेरेबिलिटी हो गया, वो इसके भी फीचर्स हो जाएंगे गाप के भी, ठीक है। बेसिक अजम्पशंस जो यहाँ पे देखी लगाई जाती है वो क्या लगाई जाती है किसी भी रूल्स एंड रेगुलेशन से रिलेटेड कि कंसर्न्स अभी क्या-क्या चल रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट में जब हम किसी फाइनेंशियल स्टेटमेंट को रिकॉर्ड करते हैं। मॉनेटरी यूनिट क्या है, कितने टाइम पीरियड के लिए सब कुछ चल रहा है और अकाउंटिंग एंटिटी क्या है। ये वाली चीज़ें जो है वो आपको नहीं याद रखनी, आपसे पेपर में नहीं पूछी जाएगी। इंपॉर्टेंस क्या है रूल्स एंड रेगुलेशंस की वो याद रखनी है। देखिए अगर जो है कोई एक रूल एंड रेगुलेशन का सेट आपको दे दिया जाता है, आपको एक आ गया कि आपको इस तरीके से पढ़ना ही पढ़ना है, तो आपकी पढ़ाई क्या हो जाती है, आसान हो जाती है अगर आप उस वे को फॉलो करते हैं तो। तो यहाँ पे ईजियर रिपोर्टिंग होती है अकाउंटेबिलिटी की ऐसे रूल्स रेगुलेशंस को यूज़ करके। ट्रांसपेरेंसी होती है, मतलब पारदर्शिता होती है कि कोई भी है आपको गलत इन्फॉर्मेशन नहीं दे सकता क्योंकि उस रूल्स रेगुलेशन को फॉलो करके आपको सही इन्फॉर्मेशन ही मिलेगी। इंपॉर्टेंट डिसीजंस लिए जाते हैं, इजी अंडरस्टैंडेबिलिटी और इंटरप्रिटेशन हो जाती है किसी भी डिसीजन की। वहीं पे प्रेजेंटेबल होता है, ये कंसिस्टेंसी होती है। अगर मान लीजिए कि कोई ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है वो गाप के रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो नहीं करना चाहते तो उनके पास क्या अल्टरनेटिव्स होते हैं, तो यहाँ पे आता है I F R S. I F R S क्या है, इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड, जो कि रेगुलेट किया जाता है आई ए एस बी के थ्रू। आई ए एस बी क्या है, इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बॉडी। ये गाप का अल्टरनेटिव है, डिफरेंट रूल्स इसमें दिए गए हैं। अब गाप जो है उसकी ज़रूरत क्या है, अब देख ये तो देख लिया हमने गाप है क्या, ये क्या है, एक रूल्स एंड रेगुलेशन है, पर अब इसकी ज़रूरत क्या है। देखिए अकाउंटिंग को ट्रांसपेरेंट और फेयर वे में करने के लिए जो है वो गाप की ज़रूरत होती है, ताकि फाइनेंशियल रिपोर्टिंग जो होती है कंपनी की वो ऑर्डिनरी पीपल जो है उनको भी ईजिली समझ आ जाए, इस वजह से गाप की ज़रूरत होती है।
वहीं पे जो है अकाउंटिंग रूल्स जो है नेसेसरी होते हैं ताकि एक स्टैंडर्ड रिपोर्टिंग जो है वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट की हो सके। फाइनेंशियल स्टेटमेंट से यहाँ पे हमारा क्या मतलब है, बैलेंस शीट हो गया, इनकम स्टेटमेंट है, कैश फ्लो स्टेटमेंट है। तो सभी जो मतलब कंपनी की ये सारी जो स्टेटमेंट होती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट, उनका एक स्टैंडर्डाइजेशन करना गाप के अंदर आ जाता है। वहीं पे जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर की जाती है गाप के लिए, वो ये दिखाती है कि रियल में इकोनॉमिक रियलिटी है क्या उस कंपनी की या फिर उस कंट्री की जहाँ पे इसको फॉलो किया जा रहा है। गाप का जो स्टैंडर्ड होता है वो basically time to time, place to place change होता है। जैसे कि यूएस के अंदर कुछ और है, इंडिया के अंदर कुछ और है। यूएस के अंदर जो है वो सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन को फॉलो करते हैं गाप के जो स्टैंडर्ड्स होते हैं। वहीं पे इंडिया में अगर हम देखते हैं तो इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स जो हैं वो फॉलो किए जाते हैं, जो कि इंडियन कंपनीज के थ्रू अडॉप्ट किए जाते हैं under the supervision of accounting standard board. ठीक है, ये गाप की ही रूल्स एंड रेगुलेशन है। अगर मान लीजिए कि गाप जो है वो अवेलेबल नहीं है तो क्या, तो अगर ये प्रिंसिपल्स नहीं होते हैं तो फ्रॉड के जो केसेस होते हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं अकाउंटिंग और फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के टाइम में। और उससे क्या होता है, जो इन्वेस्टर होता है उसका इंटरेस्ट जो है वो अफेक्ट होता है, क्योंकि इन्वेस्टर जो है वो ऐसी कंपनी में या फिर कोई ऐसे एसेट पे आके पैसा क्यों लगाएगा जहाँ पे पहले से ही फ्रॉड है, जहाँ पे गाप के रूल्स एंड रेगुलेशंस को नहीं मैनेज किया जा रहा है, फॉलो नहीं किया जा रहा है। तो इससे फ्रॉड केसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, जिसका असर इन्वेस्टर और जो क्रेडिटर्स होते हैं, जो पैसा देने वाले होते हैं और जो पैसा लगाने वाले होते हैं उस प्रोजेक्ट के ऊपर, कंपनी के ऊपर, उनके ऊपर इफेक्ट पड़ता है। Without generally accepted accounting principle company जो होती है वो फ्री हो जाती है कि वो अपने आप क्या फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन जो है वो रिपोर्ट करना चाहती है। तो मतलब अब उनके ऊपर कोई लाइबिलिटी नहीं है कि आपको सही ही फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन देनी है, अब वो कोई भी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन जो है वो दे सकती है। तो जो इन्वेस्टर्स होते हैं और जो क्रेडिटर्स होते हैं वो उनके लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है ये डिसाइड करना कि क्या उनको उस कंपनी के जो शेयर्स है उनमें इन्वेस्ट करना चाहिए या उसके लिए क्रेडिट देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। वहीं पर अगर कोई कंपनी जो है वो गाप को अडोप्ट करती है तो उसको क्या क्या बेनिफिट होगा। सबसे पहले तो जो इन्वेस्टर्स है, शेयर होल्डर्स है और जो क्रेडिटर्स है मार्केट में, उनका इंटरेस्ट डेवलप होगा कि भाई हम यहाँ पैसे लगा रहे हैं तो हमको रियल इन्फॉर्मेशन मिलेगी और हमारा जो पैसा है वो सेफ रहेगा। वहीं पे जो है जो प्रोसीजर्स फॉलो किए जाते हैं गाप को फॉलो करके, उसमें एक कंसिस्टेंसी मेंटेन रहती है, मतलब कि ओवरऑल परफॉर्मेंस जो है वो उसका मेंटेन रहता है, डिटरमाइन रहता है। वहीं पे जो कुछ एरियाज होते हैं उसको आइडेंटिफाई किया जाता है कि किस तरीके से मॉडिफिकेशंस रिक्वायर्ड हैं अभी इस चीज़ के अंदर और इम्प्रूवमेंट की जा सकती है। वहीं पे जो फाइनेंशियल रिपोर्ट्स बनाई जाती है वो इन्वेस्टर्स को ट्रस्ट करती है, मतलब इन्वेस्टर्स का जो ट्रस्ट होता है उसको मेंटेन करती है और इन्वेस्टमेंट जो होती है उसमें इंटरेस्ट बनाए रखते हैं कंपनी के। नेक्स्ट जो है गाप का अगर हम कंप्लाई करते हैं उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस के साथ, तो यहाँ पे जो है एक गारंटी प्रोवाइड की जाती है हर किसी उसको जो कि उस कंपनी के अंदर इन्वेस्ट करता है।
वहीं पे गाप की जो रिपोर्टिंग होती है वो इजीली अंडरस्टैंड होती है, मतलब कि बहुत इजी वे में होता है, वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट होती है और एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट को दूसरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट से इजीली कंपेयर किया जा सकता है जो कि गाप को फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। वहीं पे जो भी profit loss expenses investment income और जो रेवेन्यू होता है कंपनी का वो इजीली जो है वो रेगुलेट हो सकता है, उसको हम पता लगा सकते हैं कि क्या-क्या इसके अंदर चल रहा है अभी कंपनी के अंदर। और वहीं पे जो है रिस्क होते हैं उस वो जिसमें बहुत ज़्यादा रिडक्शन हो जाता है, फ्रॉड केसेस जो हैं वो कम हो जाते हैं क्योंकि यहाँ पे प्रॉपरली मॉनिटरिंग की जाती है। वहीं पे जो, अ, बेसिक प्रिंसिपल्स होते हैं जनरली एक्सेप्टेड accounting principles के, वो कौन-कौन से होते हैं अब हम ये देखते हैं। सबसे पहले जो है यहाँ पे बिजनेस को एक सिंगल एंटिटी प्रिंसिपल की तरह देखा जा नहीं देखा जाता, तो बिजनेस जो होता है उसको एक सेपरेट एंटिटी देखा जाता है लॉस के टर्म्स में। यहाँ पे बेसिकली क्या होता है, ओनर जो होता है और जो बिजनेस होता है उसको अलग-अलग तरीके से देखा जाता है। अकाउंटिंग के टर्म्स में बिजनेस जो होता है वो इंडिपेंडेंट होता है और जो ओनर होता है वो डिपेंड, डिफरेंट होता है, मतलब ओनर और बिजनेस को हम एक मान के नहीं चलते हैं। वहीं पे स्पेसिफिक करेंसी प्रिंसिपल जो होता है उसमें बेसिकली कहा गया है कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट होती है उसमें करेंसी को स्पेसिफाई करना ज़रूरी होता है। जैसे इंडिया के अंदर क्या है, इंडियन रुपी जो है वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में लिखी जाएगी तो वो किस में लिखी जाएगी, आईएनआर की तरह ट्रीट होगी। वहीं पे यूएस के अंदर यूएस डॉलर जो होगा तो उसको यूएसडी की तरह मेंशन किया जाएगा, तो जिस कंट्री में चीज़ बन रही है उसी की करेंसी वहाँ पे मेंशन की जाएगी। ये गाप का प्रिंसिपल है। नेक्स्ट है टाइम पीरियड स्पेसिफिक प्रिंसिपल के बारे में। तो यहाँ पे जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट होती है वो एक स्पेसिफिक पीरियड के लिए, अ, दी जाती है, मतलब कि एक एंड टाइम होता है उसका और एक स्टार्ट टाइम होता है। ये जो टाइम है ये कुछ भी हो सकता है, लाइक मंथ हो जाए, क्वार्टरली मतलब कि आपका जो है च-, अ, जो एक चौथाई हिस्सा होता है उसके लिए हो गया, आधे साल के लिए या पूरे साल के लिए भी पूरे जो पीरियड है वो स्पेसिफाई किया जा सकता है। नेक्स्ट आता है द कॉस्ट प्रिंसिपल के बारे में। तो अकाउंटिंग के अंदर कॉस्ट का मतलब होता है कि किसी भी गुड या सर्विस को पाने के लिए जो आप पैसा खर्च कर रहे हैं, जो अमाउंट आप खर्च कर रहे हैं, वो कॉस्ट प्रिंसिपल के अंदर आता है। यहाँ पे जो अमाउंट शो होता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में उसको हिस्टोरिकल कॉस्ट अमाउंट कहते हैं। ये वाली डेफिनेशन आप याद रखिएगा। नेक्स्ट आते हैं फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल के बारे में। तो फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल के अंदर ये कहा जाता है कि एक कंपनी जो गाप के रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो कर रही है उसके ऊपर ये लायबिलिटी है कि वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो होती है उसको पूरी तरीके से डिस्क्लोज करेगी। इन्वेस्टर्स या फिर जो लेंडर्स होते हैं उनको सभी accounting principles जो पॉलिसीज होती हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट की उनके बारे में पता होना चाहिए। फिर आता है रिकॉग्निशन प्रिंसिपल, जिसमें कि जो रेवेन्यू रिकॉग्निशन प्रिंसिपल भी इसको कहा जाता है कि कंपनी जो है उसको ये रिवील करना होता है कि उस कंपनी की इनकम क्या है और एक्सपेंसेस क्या है उस टाइम पीरियड में जबकि वो हुआ है, मतलब उसका जो रेवेन्यू गेन या लॉस हुआ है वो कितना हुआ है ये उसको बताना होगा। नेक्स्ट आता है non death principle of business, मतलब कि यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ कंटिन्यूटी होते है या अकाउंटिंग होती है कि डेथ नहीं हो रही है उस अकाउंटिंग की, वो आगे तक चलता जा रहा है। तो यहाँ पे जो है कोई भी जो एंड होगा वो नहीं होगा अनलेस जो है वो कंपनी पूरी तरीके से बंद हो, नहीं हो जाती, तब तक जो भी उसके अंदर प्रोसीजर्स है वो चलते जाएंगे। नेक्स्ट है मैचिंग प्रिंसिपल का। तो मैचिंग प्रिंसिपल्स में क्या होता है कि जो कंपनी होती है उसको एक्रुअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग जो अभी हमने पहले डिस्कस किया उसको फॉलो करना होता है, यूज़ करना होता है। और मैचिंग प्रिंसिपल्स के अंदर जो एक्सपेंसेस होते हैं कंपनी के उनको मैच किया जाता है जो कि कंपनी का रेवेन्यू होता है उसके साथ। नेक्स्ट आता है प्रिंसिपल ऑफ मटेरियलिटी। इसमें बेसिकली जो अकाउंटिंग रिपोर्ट्स होती हैं उनको मेंटेन करना होता है और जो माइन्यूट एरर्स होते हैं उनको एडजस्ट करना होता है ताकि जो मैचिंग होती है, जो एडजस्टमेंट होती है वो पूरी तरीके से हो सके। नेक्स्ट आता है the principle of conservative accounting. तो यहाँ पे कंजर्वेटिव अकाउंटिंग प्रिंसिपल के अंदर जितनी भी कंपनीज होती हैं जिनके एक्सपेंसेस लगे हैं उनको साथ के साथ जो है इमीडिएटली रिकॉर्ड कर दिया जाना चाहिए ताकि जो इनकम रिकॉर्ड होगी उसमें ये पता चल सके कि एक्चुअल कैश फ्लो क्या हुआ था। तो यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ ऑनेस्टी भी मेंटेन की जाती है। ये सारा हो गया गाप के बारे में। अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स का अभी इतना था, अब हम हिस्ट्री को शुरू करने जा रहे हैं। तो आज मैंने बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वो इसमें डाली है। मतलब आप ये मान लीजिए कि अगर ये वाला जो हमने चार पांच स्लाइड हम आगे की लेके जा रहे हैं इसमें से दो तीन क्वेश्चन भी हिस्ट्री में आ गए ना तो मौज हो जानी है आपकी, ठीक है, क्योंकि ये इतनी इंपॉर्टेंट स्लाइड्स है जो आगे अभी हम मैं डिस्कस करने वाली हूँ। तो सबसे पहले जो है मॉडर्न इंडिया में हम ये देखेंगे कि बहुत सारे कमीशंस बनाए गए थे और कमीशन से डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि कौन सा कमीशन किस चीज़ के लिए था, ठीक है, डिटेल आपसे नहीं पूछी जाएगी। तो कमीशंस की ये जो लिस्ट है ये मैं यहाँ पे आपको बता रही हूँ। सबसे पहले एमिनी कमीशन को डिस्कस करते हैं। तो एमिनी कमीशन जो था वो लैंड रेवेन्यू से रिलेटेड कमीशन था। लैंड रेवेन्यू के जो इश्यूज आया करते थे उनको डील करने के लिए एमिनी कमीशन को बनाया गया था। फिर आता है इनाम कमीशन। तो इनाम कमीशन जो है वो टाइटल्स ऑफ लैंडलॉर्ड, मतलब कि जो लैंडलॉर्ड्स थे उनको क्या टाइटल्स दिए जाएंगे उनको स्पेसिफाई करने के लिए, डिसाइड करने के लिए इनाम कमीशन को बनाया गया था। फिर आया कोकरेल कमीशन। कोकरेल कमीशन जो था वो फेमाइन से रिलेटेड था कि जो सूखा पड़ा था उससे डीलिंग करने के लिए कि जो जो प्रॉब्लम्स आई एग्रीकल्चर से रिलेटेड फेमाइन के टाइम में बीमारियां जो आई उसको डील करने के कोकरेल कमीशन को बनाया गया था। नेक्स्ट आता है मैंसफील्ड कमीशन, जो करेंसी रिलेटेड इश्यूज थे उसको डील करने के लिए मैंसफील्ड कमीशन बनाया गया। हंटर कमीशन जो था वो एजुकेशन से रिलेटेड था। हंटर कमीशन जो है वो आपका civil services में भी पहले क्वेश्चन आ चुका है, सो देयर इज चांसेस कि आपसे पूछा जा सकता है। फिर आता है एटिस्टन कमीशन। एटिस्टन कमीशन जो था वो मैंने अपने एमसीक्यूज में भी डिस्कस किया है, ये पब्लिक सर्विसेज जो था उससे रिलेटेड कमीशन था। फिर आता है निकोलसन कमीशन जो कि कोऑपरेटिव्स हुआ करते थे उस टाइम में।
उनसे डीलिंग किया करता था। फिर आता है लयाल कमीशन, जो 1880 के अंदर सूखा पड़ा था, फेमाइन आया था, उस टाइम में लयाल कमीशन जो था उसको सेटअप किया गया था। फिर आता है मोनकिफ कमीशन। मोनकिफ कमीशन जो था वो इरिगेशन से रिलेटेड था, एग्रीकल्चर से रिलेटेड था। फिर आता है फ्रेजर कमीशन जो कि पुलिस से रिलेटेड था। देखिए इसमें मैं अगर आपको इस तरीके से ही अभी समझा सकती हूँ क्योंकि मैं डिटेल में नहीं जा रही हूँ, तो आपको ही ये खुद याद रखना है। ये वाला जो स्लाइड है ये मैं Telegram Channel पे पोस्ट कर दूँगी कल शाम तक, जो सॉरी आज शाम तक जो है ये पोस्ट हो जाएगा, तो आप उसको देख लीजिए। जो न्यू स्टूडेंट्स हैं उनको मैं बता दूं कि Telegram Channel का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे हमने एक डिस्कशन ग्रुप भी कर रखा है जहाँ पे स्टूडेंट्स आपस में डिस्कशन भी करते हैं, मैं भी स्टडी कंटेंट पोस्ट करती हूँ और स्टूडेंट्स भी करते हैं, तो आप जो है वहाँ पे जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट जो है वो रेलिक कमीशन के बारे में है, तो जो कलकत्ता यूनिवर्सिटी बनी थी उससे रिलेटेड रेलिक कमीशन बनाया गया था। नेक्स्ट आता है बटलर कमीशन के बारे में, तो जो प्रिंसली स्टेट्स की ऑर्गेनाइजेशन थी, प्रिंसली स्टेट्स को कितनी पावर दी जाएगी उसके लिए बटलर कमीशन को बनाया गया था और बटलर कमीशन भी पहले आपसे UPSC के पेपर में पूछा जा चुका है। फिर आता है स्कीन कमीशन। स्कीन कमीशन जो था वो इंडियनाइजेशन ऑफ आर्मी के लिए बनाया गया था। फिर आता है निलिटको कमीशन जो कि अगेन एग्रीकल्चर से रिलेटेड था। विटले कमीशन जो था, जो कि प्लांटेशन लेबरर्स थे उनकी कंडीशंस को स्पेसिफाई करने के लिए, रेगुलेट करने के लिए विटले कमीशन बनाया गया। फिर आया हार्टेक कमीशन जो कि एजुकेशन से रिलेटेड था। लिंडसे कमीशन जो था वो भी एजुकेशन से रिलेटेड था। फ्लाउड कमीशन आया जो जमींदारी से सिस्टम से, से रिलेटेड था। और सर्जेंट कमीशन जो था ये भी UPSC में पहले पूछा जा सका है, ये एजुकेशन से रिलेटेड था। तो कमीशंस जो हैं आप प्लीज़ इसको अच्छे से याद रखिएगा, पोस्ट में Telegram Channel पे कर दूंगी। आज जो हम 1857 से शुरू करने जा रहे हैं, मैं जैसे आपको पहले बता चुकी हूँ कि यहाँ पे स्लाइड्स कम पड़ जाते हैं क्योंकि देखिए आज हमने कितना सारा accounting principle पढ़ा। तो यहाँ पे आज जस्ट मैं इंट्रोडक्शन दे रही हूँ 1857 के रिपोर्ट की, पर उससे रिलेटेड प्रीलिम्स रिलेटेड फैक्ट्स मैं यहाँ पे डाल रही हूँ बहुत सारे, जैसे बुक्स वगैरह के बारे में अभी हम हम देखेंगे, तो आप इसको अच्छी तरीके से याद रखिएगा। तो इंडियन म्यूटिनी ऑफ 1857 और जो 59 थी वो बहुत ही एक वाइड स्प्रेड प्रोटेस्ट था, मतलब कि इंडियन हिस्ट्री में उसको सबसे पहला प्रोटेस्ट देखा जाता है। पर ये अनसक्सेसफुल भी था क्योंकि ब्रिटिशर्स जो थे उन्होंने अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई को दबा दिया था और उसके बाद good government of India act आई थी और जो ब्रिटिश क्राउन था उसके पास सारी जो सोवरेन पावर्स थी वो चली गई थी। रिवोल्ट जो था वो एक तरीके से फर्स्ट एक्सप्रेशन था ऑर्गेनाइज रेजिस्टेंस का। ये वाला पॉइंट आपको याद रखना है कि एक ऑर्गेनाइज वे में जब खिलाफ खिलाफत जो एक इशू है, मतलब कि जो प्रोटेस्ट था वो शुरू हुआ था वो 1857 के अंदर ही हुआ था। तो ये जो रिवोल्ट हुआ था वो सिपोइज का जो आर्मी मैन थे उन्होंने शुरू किया था, बट बाद में ये पार्टिसिपेशन ऑफ मासेस से बहुत बड़ा प्रोटेस्ट बन गया था। इस प्रोटेस्ट को सिर्फ जो है 57 के रिवोल्ट से नहीं और नामों से भी जाना जाता है, जैसे कि जो ब्रिटिश के हिस्टोरियंस थे, जो इतिहासकार थे ब्रिटिशर्स, उन्होंने इसको सिपोई म्यूटिनी कहा था। वहीं पे जो इसको इंडियन म्यूटिनी या फिर जो ग्रेट रेबिलियन था वो इंडियन हिस्टोरियंस के थ्रू कहा गया। जो इंडियन इंस्ट्रक्शंस था, रिवोल्ट ऑफ 1857 था, ये नाम भी इसको दिए गए। ये लिस्ट जो है ये भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी कि किस पर्सन ने क्या कहा था। और वहीं पे जो वी डी सावरकर थे, विनायक दामोदर सावरकर थे, ये वाला क्वेश्चन पहले यूपीएससी में आ चुका है। उन्होंने फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस इस वॉर को कहा था, तो ये वाला पॉइंट आप याद रखेंगे। नेक्स्ट जो मैं कह रही थी कि नेचर ऑफ रिवोल्ट के बारे में किस पर्सन ने क्या कहा था, क्योंकि epfo में statement based question, personality related questions और जो बुक्स हिस्टोरियंस लिखी थी, जर्नल्स लिखे थे, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। तो पहले मैंने सोचा कि आज स्लाइड्स भी कम है तो पहले मैं ये वाला डाटा इसमें इंसर्ट कर देती हूँ जो कि आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। सबसे पहले नेचर ऑफ रिवोल्ट को देखते हैं तो डिजरायली जो थे उन्होंने नेचर ऑफ रिवोल्ट को बताया था कि ये एक नेशनल रिवोल्ट है, मतलब एक राष्ट्रवादी जो है ये रिपोर्ट है जिसने पूरे राज-, राष्ट्र को इन्वॉल्व कर लिया। नेक्स्ट जो डॉक्टर ताराचंद थे उन्होंने specially medieval but efforts of powerless class to get their lost power, तो उन्होंने कहा कि ये जो रिवोल्ट था ये बहुत ही मीडियम लेवल का था और ये उस पावरलेस क्लास ने, मतलब वो क्लास जिसके पास सब ताकत नहीं बची थी, उन्होंने ये रिवोल्ट किया था ताकि उनको उनकी ताकत वापस मिल सके। जे ओट्रैम और जो डब्ल्यू टेलर थे उन्होंने ये कहा था कि ये तो रिवोल्ट नहीं था, ये एक हिंदू और मुस्लिम की कॉन्स्पिरेसी थी जिन्होंने, जो दोनों ने मिलकर ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट की थी। जवाहरलाल नेहरू जो थे उन्होंने ये कहा कि ये जो थी सिर्फ एक सिपोई म्यूटिनी नहीं थी, इन्होंने एक सिविल, सिविल रेबिलियन जो था उसका शेप दिया था, क्योंकि हमने क्या देखा कि पहले जो आर्मी मैन थे उन्होंने इसको शुरू किया और बाद में मास पार्टिसिपेशन भी हो गया। रियल फॉर्म जो थी इसकी वो फ्यूडलिस्टिक थी, नेशनलिस्ट एलिमेंट भी इसके अंदर प्रेजेंट थे। आर सी मजूमदार जो थे उन्होंने उनको कहा था कि ये ना तो एक फर्स्ट, ना ही ये नेशनल और ना ही ये वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस थी, हमें नहीं पता ये क्या थी। ये वाली जो स्टेटमेंट है ये यूपीएससी में पहले पूछी जा चुकी है। एस एन सेन जो थे उन्होंने ये कहा था कि जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ ब्रिटिश रूल है ये उससे इनहेरिट था ताकि जो कंजर्वेटिव एलिमेंट थे वो जो है वो सेव रह सके हमारी कंट्री के अंदर। टी आर होम्स जो था उन्होंने कहा था कि सिविलाइजेशन और बारबरिज्म के बीच ये कॉन्फ्लिक्ट था, मतलब उन्होंने ये कहा कि ब्रिटिशर जो थे वो तो सिविलाइज थे, पढ़े लिखे और समझदार थे, और जो हमारी इंडियंस थे वो बस ऐसे ही थे, उनको कुछ पता वता नहीं था, तो वो बारबरिक नेचर के थे और सिविल, सिविलाइज नेचर के ब्रिटिशर्स थे, तो उनके बीच में ये कॉन्फ्लिक्ट हुआ था। वी डी सावरकर जो थे उन्होंने first war of Indian independence कहा था, जो अभी हमने कहा।
देखा। सर जॉन शैली जो थे उन्होंने इसको कहा कि ये होली अनपेट्रियोटिक और सेल्फिश सिपोई म्यूटिनी थी। मतलब इन्होंने कहा कि ये कोई पेट्रियोटिज्म नहीं था, कोई देशभक्ति नहीं थी इन आर्मी मैन्स के अंदर, ये तो खुद के लिए सेल्फिश थे, अपने लिए कुछ ना कुछ करना चाहते थे, ना कोई इसमें नेटिव लीडरशिप थी, ना ही कोई पॉपुलर सपोर्ट था। बिपिन चंद्रा जिनकी बुक हम पढ़ते हैं उन्होंने कहा था कि जो एंटायर मूवमेंट थी उसमें एक यूनिफाइड और फॉरवर्ड लुकिंग प्रोग्राम नहीं था, मतलब उन्होंने दूरदर्शिता के साथ जो है और एक एकता के साथ इस चीज़ को काम नहीं किया, बस ये एक काम हुआ कि पावर को कैप्चर किस तरीके से किया जा सकता है। वहीं पे ह्यूज रोस जो थे उन्होंने ये कहा कि हेयर ले द वीमन, मतलब उन्होंने लक्ष्मीबाई को स्पेसिफिक किया यहाँ पे कि जो जितने भी मतलब कि यहाँ पे आदमी थे उसकी जगह एक ही औरत थी जो सबसे ज़्यादा मजबूत थी और वो थी लक्ष्मीबाई। ये हो गए हमने कि किसने क्या नेचर दिया। अब हम ये देखते हैं कि 1857 की जो रिवोल्ट था उसके ऊपर क्या-क्या बुक्स लिखी गई थी। तो जो, अ, वी डी सावरकर थे उन्होंने Indian war of independence book लिखी थी रिवोल्ट ऑफ 1857 के ऊपर। वहीं पे जो पूरन चंद जोशी थे उन्होंने रेबिलियन 1857 आ सिंपोसियम जो था ये बुक लिखी थी। जो जॉर्ज ब्रूस मेल्सन थे उन्होंने इंडियन म्यूटिनी ऑफ 1857 लिखी थी। वहीं पे जो क्रिस्टोफर हिबर्ट थे उन्होंने ग्रेट म्यूटिनी नाम की बुक लिखी थी। जो इकबाल हुसैन थे उन्होंने religion and ideology of the rebels of 1857 लिखी थी। और वहीं पे लास्ट में जो खान मोहम्मद सादिक खान थे उन्होंने excavation of truth that is the unsung heroes of 1857 war of independence लिखी थी। तो ये सारे जो बुक्स के नाम है ये भी मैं Telegram Channel पे पोस्ट कर दूंगी, ये जो नेचर था ये भी मैं वहाँ पे पोस्ट कर दूंगी ताकि आपको इजीली रिवाइज हो सके। नेक्स्ट जो है लास्ट स्लाइड में हम डिस्कस कर लेते हैं कि डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स जो था वो क्या था। तो देखिए ये जो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स थी ये एक ब्रिटिश टेक्निक थी जो कि लॉर्ड डलहौजी ने शुरू की थी 1840s के लेट ईरा में जाके। तो यहाँ पे जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने क्या कहा कि कोई एक हिंदू रूलर है जिसको अपने खुद के बच्चे नहीं है, खुद की संतान नहीं है, उन्होंने किसी दूसरे बच्चे को अडॉप्ट किया है, तो वो जो अडॉप्टेड बच्चा होगा वो रूलर के मरने के बाद आगे जाके रूलर नहीं बनेगा अगर उस रूलर की खुद की अपनी कोई संतान नहीं है। और जो रूल होगा मतलब कि जो लैंड होगी उस रूलर की वो अब किसके पास चली जाएगी, ब्रिटिशर्स के पास चली जाएगी। ये था डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स। तो आपको ये याद रखना है कि एक तो ये था क्या और दूसरा किसने ये शुरू किया था, तो ये लॉर्ड डलहौजी ने किया था। तो इसी के साथ जो क्या था कि जो ब्राह्मण्स थे उनका भी डिसकंटेंट जो था वो यहाँ पे घुस गया था और उसी के साथ जो 1857 का रिवोल्ट था वो और ज़्यादा आगे बढ़ गया था। तो I hope आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much.